Welcome dear student, thecomputerdiary YouTube channel आपका स्वागत करता है। आज फिर हम आपके लिए कोई मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आए हैं। ये टॉपिक जो है आपके कंपटीशन के test में नहीं बल्कि हर एक कोई भी आप computer का कोर्स कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। आज हम चाहे कोर्स करें ना करें, लोकल लाइफ में भी आप computer यूज़ करते हैं तो उसमें भी इस चीज़ का बड़ा अच्छा यूज रहेगा। आज हम बात करेंगे शॉर्टकट कीज़, computer की जो शॉर्टकट कीज़ होती हैं उसमें मैक्सिमम जो कीज़ होती हैं, क्लियर, जैसे कि एक कीबोर्ड के ऊपर कौन कौन सी की होती हैं, शॉर्टकट की हम word, एक्सेल, एक्सेस के अंदर कैसे उनको यूज करते हैं, आज उसके ऊपर एक पूरी डिटेल हम डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो लेट्स स्टार्ट, टाइम वेस्ट ना करते हुए हम काम स्टार्ट कर लेते हैं। आज का हमारा कंसेप्ट क्या है, A to Z shortcut keys, A to Z, A B C D सारा जेड तक हर की के बारे में हम डिस्कस करेंगे computer के बारे में। अब पहली बात, हम सबसे पहले शॉर्टकट की डिस्कस करने से पहले आपको बता दें कि आज हमारा डिस्कशन पॉइंट क्या रहेगा। एक तो हम पूरा कीबोर्ड को डिस्कस करेंगे, शॉर्टकट की की बात आए और कीबोर्ड का डिस्कस ना करें तो कैसे काम चलेगा। अब कोई भी शॉर्टकट की हम आपको बताएंगे तो पहले पता तो ना वो कौन सी की कहाँ होती है और उसका क्या नाम होता है, ठीक है, वो हम डिस्कस करने वाले हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट है A to Z shortcut key with control, control की जो होती है कीबोर्ड है उसके साथ A control A control B control C up to eight control Z तक जो है वो कौन कौन सी की से क्या क्या होगा शॉर्टकट की से, मतलब आ, हमने विद कंट्रोल। उसके बाद विद कंट्रोल की अगर हम बात करें तो ए टू जेड तक है ना, तो फर्स्ट पेज पे हम थर्टीन लिए और उसके बाद जो रिमेनिंग लिए जेड तक, तो कंट्रोल के साथ ए से लेके जेड तक सारी की के बारे में हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे फंक्शंस की, जो कीबोर्ड के ऊपर फंक्शंस की होती हैं, ठीक है, वो क्या काम आती है और कौन सी फंक्शन की का क्या यूज होता है। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे एम एस word के अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट कीज कौन सी होती हैं, शॉर्टकट कीज जो हम यूज करते हैं, क्योंकि शॉर्टकट की जो है अलग अलग सॉफ्टवेयर में अलग अलग यूज हो सकती हैं, तो हमें थोड़ा ये डिस्कस करना बनता है। फिर हम डिस्कस करेंगे एम एस एक्सेल के अंदर कौन कौन सी शॉर्टकट की यूज होती हैं। तो अब इतना सारा अगर हम डिस्कस कर लें तो शॉर्टकट की का कंसेप्ट हमारा कंप्लीट हो जाएगा। कंपटीशन के test में नहीं बल्कि आप जनरल लाइफ में भी इसका अच्छे से यूज कर सकते हैं। कई बार माउस नहीं होता तो कीबोर्ड से फटाफट फास्ट स्पीड से काम करना चाहते हो, शॉर्टकट की यूजफुल रहता है। ओके लिव, तो ज़्यादा हम इसके बारे में डिस्कस ना करते हुए हम हमारा स्टार्टिंग कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो हम आपको कीबोर्ड की जानकारी देंगे, कौन सी की कहाँ होती है और उसका क्या नाम होता है। एक कीबोर्ड जो आपके सामने डिस्प्ले में दिख रहा है, सबसे पहली की जो फर्स्ट की ऑफ कीबोर्ड, कीबोर्ड की सबसे पहली जो एक टेक्स्ट इनपुट डिवाइस है कीबोर्ड आपका, इसकी जो फर्स्ट पहली जो की है उसको हम escape, E S C A P E, escape key बोलते हैं, एस्केप की।
तो इसका क्या बेनिफिट होता है कि मान लीजिए आपने कोई ऑप्शन खोले हैं, कोई विंडो खुली हुई है, तो उसको एकदम तुरंत प्रभाव से क्लोज करना तो एस्केप दबा दो तो वो विंडो जो है क्लोज हो जाती है। वो यूटिलाइजेशन पे है, जितना आप यूज़ करते हैं computer का एस्केप की का अपने आप आइडिया लग जाता है, तो एक दो बार यूज़ करोगे तो पता चलेगा। कोई विंडो को डायरेक्टली आप क्लोज कर सकते हैं, ऐसे कुछ मैसेज आते हैं एस्केप दबा दो क्लोज हो जाता है। एनी हाउ, तो first key of keyboard is your escape key, ठीक है, ई एस सी एस्केप की। उसके बाद जो आपकी फर्स्ट रो है जो कीबोर्ड की, उसकी जो ये की होती हैं पहले, उनको फंक्शंस की बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फंक्शंस की। कितनी होती हैं फंक्शंस की? F1 से लेकर F12 तक होती हैं। F1, F2, F3 up to F12, 12 की होती हैं फंक्शंस की। क्वेश्चन आ सकता है कि फंक्शंस की कितनी होती हैं, तो F1 से लेके F12 तक 12 फंक्शंस की होती है कीबोर्ड के अंदर। पहली की कौन सी होती है, ये क्वेश्चन भी आ सकता है। तो एस्केप की आपकी जो है पहली कीबोर्ड की की होती है। ओके, अब इनका अलग अलग यूज रहेगा, वो अभी हम बताएंगे। उसके बाद कीबोर्ड की हम आगे फर्दर बात करें, जो ये की होती हैं जिस पे लिखा होता है insert, home, page up, page down, delete and insert, ठीक है, और आपका delete, home and page up, page को ऊपर करना नीचे करना, तो ये जो की होती है इनको नेविगेशन एडिटिंग की बोलते हैं। नेविगेशन मतलब आगे जैसे पेज है तो ऊपर ले लिया पेज को, नीचे ले लिया, तो नेविगेट हो गया ना पेज आगे पीछे, तो ये नेविगेशन की कहलाएंगे आपकी। यहाँ जो होती है बैक स्पेस होता है, इसको बैक स्पेस की बोलते हैं। और ये जो की है जो एरो की बनी हुई ऊपर नीचे दाएं बाएं अप डाउन, ठीक है, लेफ्ट राइट, तो इनको डायरेक्शनल की बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डायरेक्शनल की। ये डायरेक्शनल की है। ये कंट्रोल की होती है यहाँ पर, ये अल्टर की होती है, ठीक है, ये शिफ्ट की है, ये एंटर की है, क्योंकि इनकी का नाम लेंगे हम आगे जब एक एक बताएंगे आपको तो पता होना चाहिए। अल्टर, ये स्पेस है, स्पेस बार जो स्पेस दबाते हो एक एक, ये टैब है जिससे मान लीजिए काफ़ी सारा स्पेस से एकदम आगे मूव करना है कर्सर को, तो टैब का यूज करते हैं। कैप्स लॉक, कैप्स लॉक किस लिए होता है? अपर केस में सारा डाटा लिखना है तो कैप्स लॉक ऑन करके टाइप कीजिए तो बड़ा ही एबीसीडी में लिखा जाएगा, कैप्स लॉक ऑफ करोगे तो छोटी में लिखा जाएगा। और बीच में अगर आप छोटा बड़ा यूज करना चाहते हैं तो शिफ्ट की के साथ दबाओगे तो अपर चल रहा है तो वो लोअर में लिख देगा उस पर्टिकुलर को, अदरवाइज वो वाइस वर्सा उल्टा कर देगा। तो कंट्रोल की विशेष रहने वाली है, अल्टर एंटर वैसे तो हर की का अपना एक है, पर ये जो की हम शॉर्टकट में यूज करेंगे तो इसलिए बताना आपको जरूरी था। तो एक कीबोर्ड की अगर हम बात करें तो सबसे पहले एस्केप की, फंक्शंस की F1 से लेकर F12 तक, फिर आपकी नेविगेशन की, बैक स्पेस, डायरेक्शनल की, और उसके बाद आपका आता है नेविगेशनल, और यहाँ न्यूमेरिक कीपैड, सबसे इंपॉर्टेंट न्यूमेरिक कीपैड होता है। यहाँ इस पहली की को दबा देंगे तो ये कीपैड जो है क्लोज हो जाएगा, काम नहीं करेगा। इसको दोबारा दबा दोगे तो ये वर्कआउट करता है। इसमें एक चीज और है, नम लॉक को अगर आप ऑन रखते हो तो नंबर लॉक हो जाएंगे, इसमें डायरेक्शन बनी हुई है तो ये एज ए माउस इसको यूज किया जा सकता है। अगर आप एट को दबाते हो तो ऊपर की तरफ कर्सर मूव करेगा, टू को दबाते हो तो नीचे की तरफ, तो एज ए माउस इन की का यूज हो सकता है। अगर आप नम लॉक ऑन कर देते हो तो नंबर लॉक हो जाएंगे और वो एज ए माउस इसकी डायरेक्शन यूज हो जाएंगे, अदरवाइज ये नंबर की तरह काम करेगा। तो ये आपका क्या कहलाएगा, न्यूमेरिक कीपैड। तो ये एक कीबोर्ड का ये डाटा है। अब हम इनकी शॉर्टकट की तरफ बढ़ते हैं। ओके, तो नेक्स्ट देखिए, सबसे पहले एक कीबोर्ड में मैक्सिमम जो शॉर्टकट की हैं वो आपकी कंट्रोल की के साथ हैं, जो हमने अभी कीबोर्ड पे देखा नीचे कंट्रोल की बनी हुई थी, उसके साथ प्लस कोई दूसरा ए दबा दें, control A, control B, control C दबाते हैं आप, तो क्या-क्या आप यूज कर सकते हैं, क्या उनका बेनिफिट आपको मिलता है। तो पहला हमारा पॉइंट क्या है, कंट्रोल जो है उस plus control plus A B C D पूरा कंप्लीट अगर आप प्रेस करेंगे एक एक करके तो क्या-क्या होगा वो हम बात करने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले कंट्रोल ए, मान लीजिए आपने एम एस word खोल रखा है, उसमें कुछ डाटा लिखा हुआ है और आप क्या कर रहे हो, कंट्रोल ए आपने दबाया, कंट्रोल दबाए रखोगे ए दबा दोगे कीबोर्ड पे, फिर आप कंट्रोल को छोड़ दोगे। तो कंट्रोल ए से क्या होगा, select all content of the page, page के ऊपर जितना भी कंटेंट लिखा हुआ है वो सारा सिलेक्ट हो जाएगा। सेलेक्ट हम क्यों करते हैं, ताकि इसको कॉपी किया जा सके, डिलीट किया जा सकते, कट किया जा सकते, कहीं और पेस्ट करना है तो पहले सेलेक्ट तो करेंगे ना। तो पूरा एक एक लाइन सेलेक्ट करना, एक एक word सेलेक्ट करने से बेटर है कि पूरा अगर हमें सेलेक्ट करना पड़े तो आप सेलेक्ट ऑल के लिए कंट्रोल ए जो है की का यूज करके एक डॉक्यूमेंट के पूरे डाटा को एक साथ सेलेक्ट कर सकते हैं। हम एक एक बात आराम से डिस्कस करेंगे, फ्यूचर में आप कभी भूलो मत, ठीक है ना। तो इसलिए ध्यान से सुनते रहना। Control A select all content of the page, page के पूरे कंटेंट को सिलेक्ट करेगा कंट्रोल ए। उसके बाद आता है कंट्रोल बी। कंट्रोल बी, अब आपने एम एस word या कोई भी ऑफिस में काम किया होगा तो उसमें क्या होता है, मान लो कोई लाइन लिखी, उस लाइन को थोड़ा हैवी करना है, हैवी करना मतलब बोल्ड कहलाएगा, तो बी से बोल्ड, बी मतलब बोल्ड। कंट्रोल, आपने डाटा कुछ भी सिलेक्ट किया, कंट्रोल बी दबा दिया, पहले सिलेक्ट करना जरूरी है, सारा सिलेक्ट कंट्रोल ए से कर लो या कुछ एक करना है तो कुछ एक तो आप माउस से भी कर सकते हो। उसके बाद आप कंट्रोल बी दबा दोगे तो वो बोल्ड हो जाएगा, हैवी हो जाएगा, फॉन्टिंग थोड़ी चेंज हो जाएगी उसकी। तो कंट्रोल बी से बोल्ड, नाम से ही पता चल रहा है। सी, सी से कॉपी, नाम ही पता चला है। कंट्रोल सी, पहले सिलेक्ट कर लिया जो भी डाटा हमें पूरा करना है या थोड़ा सा करना है, उसके बाद आप कंट्रोल सी दबाओगे तो वो पूरा डाटा कॉपी हो जाएगा। ठीक है, control C copy, control B से बोल्ड, नाम से ही पता चल जाएगा आपको, थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा हमें। कॉपी करने के बाद हम कहीं भी पेस्ट कर सकते हैं, वो आगे की बात आएगी। पहले हम बात कर रहे हैं control B bold, control C से सिलेक्टेड डाटा जो होगा वो कॉपी हो जाएगा। कंट्रोल डी, कंट्रोल डी क्या होता है, मान लीजिए आपने एम एस word में कोई डाटा लिखा, ठीक है, उसमें उसका फॉन्ट चेंज करना है हमें, ठीक है, उसका कलर चेंज करना है, उसका फॉन्ट स्टाइल चेंज करना है, ठीक है। तो एक डायलॉग विंडो खुलती है जिसमें फॉन्ट स्टाइल साइज सब कुछ हम चेंज कर सकते हैं। तो उसको डायरेक्टली किसी मेन्यू बार में जाके खोलने के बजाय सीधा खोलना चाहते हैं आप फास्ट काम करने के लिए, तो आप क्या दबाएंगे, कंट्रोल डी। कंट्रोल डी दबाया तो फॉन्ट ऑप्शन सारे खुल जाएंगे, डायलॉग विंडो खुल जाएगी और उसमें फॉन्ट साइज कलर सब सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद वो आपका जो डॉक्यूमेंट जो सिलेक्टेड था उस पर वो इम्प्लीमेंट हो जाएगा। तो कंट्रोल डी से फॉन्ट ऑप्शन जो है आपके खुल जाते हैं। कंट्रोल ई, कंट्रोल ई से क्या होगा, नाम से पता चला है कंट्रोल ई अलाइनमेंट। मान लीजिए एम एस word में आपने कोई पैराग्राफ लिखा, तो पैराग्राफ जो पेज पे लिखा है या तो इस साइड से पूरा कवर होता हो या वो डाटा जो बीच में डाटा हो या इस साइड से पूरा होता हो, तो ये होती है अलाइनमेंट। डाटा इधर से स्टार्ट होए, इधर से या बीच में रहे, तो अलाइनमेंट, ठीक है। तो एक होती है राइट अलाइनमेंट, एक होती है लेफ्ट अलाइनमेंट, एक होती है सेंटर अलाइनमेंट, एक होती है जस्टिफाई। तो अलाइनमेंट होती है आपकी चार प्रकार की, मतलब पैराग्राफ को राइट साइड से कवर करते हुए चलना है या लेफ्ट साइड से, या उसको सेंटर में रखना है, या जस्टिफाई। जस्टिफाई क्या होता है, पूरा एरिया कवर करता है, ठीक है, प्रॉपर तरीके से। तो इनकी सबकी शॉर्टकट की है तो आगे आ जाएंगी। तो पहली बात कर रहा है control E, align selected text in centre. Selected जो भी टेक्स्ट होगा अगर आप सीधा डायरेक्ट दबा देंगे कंट्रोल ई तो अलाइन हो जाएगा, ई अलाइनमेंट, और कौन सी अलाइनमेंट हो जाएगी, ई दबाते ही सेंटर में हो जाएगा, ना इधर ना इधर, सेंटर में। तो कंट्रोल ई से align selected text in centre. उसके बाद है control F, open file dialog box. मान लीजिए कोई काम कर रहे हो आप word के अंदर, करते करते आपको कोई फाइल ओपन करनी पड़ गई, ठीक है, तो आप सीधा फाइल में जाओगे, ओपन करोगे, तो इससे बेटर है आप कंट्रोल एफ कर दीजिए, कंट्रोल एफ, ठीक है, ओपन डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा, उसमें आप फाइल सेलेक्ट करोगे, ओपन कर सकते हैं। तो कंट्रोल एफ से क्या होगा, ओपन, सॉरी मैंने थोड़ा गलत बता दिया, मैं दोबारा बताता हूँ। Control F open find dialog box, ठीक है। फाइंड डायलॉग बॉक्स क्या होता है, मान लीजिए एम एस word है, उसमें आपने डाटा लिख रखा है, उसमें किसी एक word को सर्च करना है, ठीक है, ढूंढना है हमें, तो हमें एक ऑप्शन होता है word के अंदर फाइंड और रिप्लेस, तो उस उस ऑप्शन को एक्टिव करना है, हमें खोलना है ताकि उसमें हम वो word लिखेंगे फिर वो सर्च करके बताएगा कहाँ कहाँ है। तो उस पर्टिकुलर ऑप्शन को फाइंड एंड रिप्लेस, मतलब फाइंड वाले ऑप्शन को डायरेक्टली ओपन करना है शॉर्टकट की से, तो आप क्या लिखेंगे, कंट्रोल एफ। कंट्रोल एफ दबाएंगे, वो डायलॉग बॉक्स सर्च वाला फाइंड वाला खुल जाएगा, उसमें वो जो भी सर्च करना है वो लिखोगे, फाइंड फाइंड पे क्लिक करोगे तो आगे डाटा आपका सर्च करता रहेगा। तो कंट्रोल एफ से क्या होगा, ओपन डायलॉग बॉक्स, कौन सा, फाइंड डायलॉग बॉक्स जो है वो आपका ओपन हो जाएगा। उसके बाद A B C D E F आ गया ना, एफ फाइंड।
E alignment, C copy, B bold. नाम से ही पता चल रहा है, इसलिए मुझे नहीं लगता कि आपको आगे प्रॉब्लम आएगी इनको याद रखने में। ए बी सी डी के बाद हमारा ई एफ के बाद आता है जी, ठीक है ना। कंट्रोल जी से क्या होगा, find and replace dialog box. अब जैसे देखो इससे तो ओनली फाइंड वाला खुलेगा। जैसे देखो दो बातें मैंने अभी पीछे बोली कि फाइंड एंड रिप्लेस। फाइंड से क्या होगा, सिर्फ डाटा सर्च करके देगा। रिप्लेस क्या होगा कि इसमें साथ ऑप्शन आएगा कि किसी भी word को पूरे डॉक्यूमेंट में सर्च करके फाइंड भी करना है, साथ में उस मान लीजिए पूरे डॉक्यूमेंट में कोई word हमने लिख दिया स्पेलिंग गलत, हम सभी जगह एक ही जगह चेंज थोड़ी जाके करेंगे। एक तरीका है क्या, फाइंड एंड रिप्लेस, भी ढूंढो और उसको चेंज कर दो, computer ऑटोमेटिक करेगा। तो आप उस ऑप्शन को एक्टिव कैसे कर सकते हैं, डायरेक्टली शॉर्टकट की से control G, find and replace dialog box. तो ऐसा डायलॉग बॉक्स खुलेगा, उसमें पूछेगा व्हाट फाइंड, हम लिखेंगे ढूंढो ये, रिप्लेस विद किसके साथ, वो word नया लिख देंगे, इसमें रिप्लेस करना है। तो जितने पूरे डॉक्यूमेंट में word होंगे वो सारे जो है फाइंड करके उनको रिप्लेस कर देगा। तो वो खोलने के लिए क्या, क्या करेंगे, कंट्रोल जी, कंट्रोल जी क्या करेगा, फाइंड एंड रिप्लेस, और कंट्रोल एफ सिर्फ क्या करेगा, फाइंड का काम करेगा, फाइंड करने का। क्लियर। तो ये था आपका कंट्रोल जी। उसके बाद है control H, find and replace dialog box. Control H से भी यही ओपन होगा, ठीक है। शॉर्टकट की डबल भी यूज हो सकती है। तो कंट्रोल एच से find and replace dialog box, तो जी से भी, एच से भी, और वैसे देखा जाए सिर्फ फाइंड जो है कंट्रोल एफ से। तो ये आपको ध्यान रखना है कि इन तीनों से फाइंड रिप्लेस का काम होता है। इससे सिर्फ फाइंड का, इन दोनों से कंट्रोल जी और कंट्रोल एस से find replace dialog box, find replace dialog box open होते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं कंट्रोल आई। अब कंट्रोल बी से क्या हो रहा था, बोल्ड, अभी हमने पढ़ा, और यहां पर क्या आ रहा है हमारा control I, italic selected text. जो टेक्स्ट होगा अगर उसको सिलेक्ट कर रखा है और आप डायरेक्ट कंट्रोल आई दबा दो, I italic, I T A L I C, italic होता है थोड़ा सा जो डाटा है वो थोड़ा तिरछा हो जाएगा, थोड़ा अलग दिखेगा, तिरछा हो जाएगा, ठीक है, टेढ़ा हो जाएगा। तो इसको tile T I L T D, tilde, tilde बोलते हैं, तिरछा हो जाना, ठीक है। तो elected selected, sorry, sorry italic selected text, italic हो जाएगा जो टेक्स्ट आपने सिलेक्ट किया हुआ है, ठीक है। कंट्रोल आई से, कंट्रोल बी से बोल्ड, ऐसे यू भी आएगा ना तो कंट्रोल अंडरलाइन होता है, अभी हम आगे ही बात करेंगे, नहीं तो हम वहां चले गए। तो कंट्रोल जे, कंट्रोल जे से क्या होगा, कंट्रोल के साथ जे दबाओगे आप, जस्टिफाई पैराग्राफ अलाइनमेंट, वो जस्टिफाई कर देगा उस डेटा को। अब आपको मैंने बताया था अभी अलाइन, लेफ्ट अलाइनमेंट होती है, राइट अलाइनमेंट होती है, सेंटर होती है, एक होती है जस्टिफाई। तो जस्टिफाई पूरे एरिया को कवर करेगा। तो जस्टिफाई के लिए जे, इटैलिक के लिए आई, बोल्ड के लिए बी, अंडरलाइन के लिए कंट्रोल यू। तो कंट्रोल के साथ ही लगभग की ये ध्यान रखनी है हमारे को। जे के बाद आता है कंट्रोल के, कंट्रोल के से आप इंसर्ट हाइपरलिंक, इंसर्ट हाइपरलिंक, एक पेज को दूसरे पेज से जोड़ते हैं। एमएस word में कमांड होती है जिससे क्या है कि पूरा टेक्स्ट लिखा हुआ है, उसमें किसी एक टेक्स्ट या एक word पे हम क्लिक करें तो कोई दूसरा पेज खुल जाता है। जैसे कि आप इंटरनेट यूज करते हैं तो इंटरनेट पे कोई एक जगह क्लिक करते हैं लिंक पे तो अगला पेज खुल जाता है, तो उस वो हाइपरलिंक होता है। तो एमएस word में भी हाइपरलिंक डायरेक्ट कनेक्ट करने के लिए आप कौन सी की का यूज करेंगे, कंट्रोल के। कंट्रोल के से हाइपरलिंक का ऑप्शन ओपन होगा, जिसके बाद वो फाइल आपस में अटैच कर सकते हो आप। तो डायरेक्ट ओपन करने के लिए क्या यूज करेंगे, कंट्रोल के। कंट्रोल एल से क्या होगा, कंट्रोल एल जो है left align of selected text. मान लो जो टेक्स्ट आपने लिखा उसकी लेफ्ट साइड अलाइनमेंट करनी है, एक तो राइट साइड, एक लेफ्ट साइड और एक जस्टिफाई सेंटर, जस्टिफाई और एक सेंटर, ठीक है। तो कंट्रोल एल से left alignment of selected text, control, अ, अपना क्या था आया था बीच में, जे, जे से था जस्टिफाई। आगे आते रहेंगे, हम बात करते रहेंगे। तो मुझे लगता है कि पहले यहाँ इतने समझ में आ गए होंगे आपको, थोड़ा एक बार बता देता हूँ। कंट्रोल ए से सिलेक्ट ऑल, कंट्रोल बी से बोल्ड, कंट्रोल सी से कॉपी, कंट्रोल डी से फॉन्ट, कंट्रोल ई से align selected text in centre, और कंट्रोल एफ से ओपन फाइंड डायलॉग बॉक्स, सिर्फ find dialog box, control G से फाइंड एंड रिप्लेस, और कंट्रोल एच से भी find and replace, control I से इटैलिक, कंट्रोल जे से जस्टिफाई, ओके, कंट्रोल के से हाइपरलिंक और कंट्रोल एल से left alignment of selected text. आगे बढ़ते हैं क्योंकि एबीसीडी कंप्लीट करेंगे हम इसमें। उसके बाद आता है कंट्रोल एम। अगर आप कंट्रोल एम की का यूज करते हैं तो इससे क्या होगा, insert new slide in PowerPoint. अगर आप पावर पॉइंट की बात करें जहां पीपीटी बनाते हैं उसमें एक स्लाइडें बना रखी है, एक नई स्लाइड ऐड करनी है, ये तो बहुत बार क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है। लगभग मैंने जो पिछले एग्जाम्स देखे हैं उनमें देखा है कि ये क्वेश्चन अक्सर पूछ लिया जाता है। तो कंट्रोल एम से न्यू स्लाइड ऐड कर सकते हो आप किसी पीपीटी के अंदर, ठीक है। Insert new slide in PowerPoint. दूसरा एक और भी ऑप्शन हो सकता है अगर आए तो, indent paragraph in Word. MS Word में पैराग्राफ लिख रखा है, इंडेंट होता है आगे मूव करना थोड़ा, मान लो टेक्स्ट यहाँ है, थोड़ा आगे मूव कर दिया, थोड़ा सा और, थोड़ा सा और, इंडेंट करना उसको आगे या पीछे, फॉरवर्ड और बैकवर्ड इंडेंट दो होते हैं। तो आप दोनों ऑप्शन हैं, word में यूज करोगे कंट्रोल एम तो इंडेंट होता है सिलेक्टेड टेक्स्ट का, अगर आप पावर पॉइंट में यूज करते हैं कंट्रोल एम का तो वो न्यू स्लाइड इंसर्ट करने का होता है, ठीक है। उसके बाद control N, insert new blank document. मान लो एम एस word है <clears throat> उसमें नया डॉक्यूमेंट, आपको एक डॉक्यूमेंट में काम कर रहे हो, नया डॉक्यूमेंट लेके आना है, तो क्या दबा दोगे आप, डायरेक्ट शॉर्टकट की कंट्रोल एन। कंट्रोल एन से नया पेज जो है, डॉक्यूमेंट जो है वो word में आ जाएगा। उसके बाद कंट्रोल ओ, नाम से ही पता चल रहा है, लगभग की का तो नाम से ही पता चल जाता है, ठीक है। कंट्रोल ओ से ओपन डायलॉग बॉक्स, जो भी डायलॉग बॉक्स क्या होता है, जब हम कोई ओपन सेव पे क्लिक करते हैं तो एक छोटी विंडो खुलती है और वो आपसे अपनी इन्फॉर्मेशन मांगती है, फिर आप देते हो इन्फॉर्मेशन, उसके अकॉर्डिंग वो वर्किंग करता है। तो ओ से ओपन डायलॉग बॉक्स खुलेगा और इसमें आप फाइल जिसको सिलेक्ट करोगे वो फाइल ओपन हो जाएगी। तो this is control O. Next control P, print, O से ओपन, पी से प्रिंट, एन से न्यू ब्लैंक और एम से न्यू स्लाइड था और इंडेंट था। तो ये याद रखेंगे, दो तीन बार हम डिस्कस इसलिए कर लेते हैं कि आपको याद ही हो जाए, बाद में टाइम वेस्ट ना करना पड़े, कोई आप और सब्जेक्ट भी पढ़ने होते हैं आपको। तो कंट्रोल पी से क्या है, प्रिंट डायलॉग बॉक्स। मान लीजिए कोई डॉक्यूमेंट आपने बना लिया, उसको प्रिंट निकालना है, तो कंट्रोल पी दबा दो तो प्रिंट के ऑप्शन आ जाएंगे, कितनी कॉपियां निकालनी है, कहां से कहां तक प्रिंट निकालना है, वो सारे ऑप्शन एक्टिव हो जाते हैं, वो डायलॉग विंडो खुल जाती है प्रिंट वाली। तो कंट्रोल पी से प्रिंट डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। उसके बाद कंट्रोल क्यू, ठीक है, कंट्रोल क्यू क्या होता है, align selected text in left, Q से लेफ्ट साइड में अलाइंड हो जाएगा टेक्स्ट। जो टेक्स्ट है, एक तो राइट साइड था, एक लेफ्ट साइड, सेंटर, जस्टिफाई, तो आपका align selected text in left के लिए कंट्रोल क्यू का यूज करना पड़ेगा। उसके बाद है control R, align selected text in right, ये सिंपल है, अलाइनमेंट का राइट, राइट साइड के लिए आर का यूज हो गया, बट लेफ्ट साइड के लिए क्यू का यूज है, ये थोड़ा हमें याद रखना पड़ेगा। हम आगे बढ़ते हैं, कंट्रोल एस, सेव। कोई फाइल बनाई है उसको सेव तो करना पड़ता है ना आगे फ्यूचर में देखने के लिए, तो सेव के लिए क्या लिखेंगे आप, कंट्रोल एस दबाएंगे तो सेव के लिए नाम मांग लेगा आपसे, शॉर्टकट की, अ, जो है कंट्रोल एस एस सेव के लिए, ठीक है। किसी डाटा को सेव करना है तो आप कंट्रोल एस दबा सकते हो। Control T, hanging indent. Hanging indent क्या होता है, इंडेंट वही जो अभी हमने बात की भी, टेक्स्ट को आगे करना, सिर्फ आगे मूव कराना, ठीक है। तो इंडेंट हैंगिंग करना उसको, टेक्स्ट को, सिलेक्टेड पैराग्राफ को आप थोड़ा थोड़ा आगे सरकाना चाहते हो तो सीधा कंट्रोल टी दबाओ, थोड़ा सरक, कंट्रोल टी टैबिंग हो जाती है उसमें, थोड़ा आगे हैंग हो जाता है, हैंगिंग हो जाता है, ठीक है। तो कंट्रोल टी हैंगिंग इंडेंट ये याद रखेंगे। कंट्रोल यू अंडरलाइन, अभी हमने बात की तीन चीजें होती है ना फॉन्टिंग के अंदर, अंडरलाइन जिससे क्या होगा, टेक्स्ट को जो सिलेक्टेड है उसके नीचे लाइन लग जाती है, इटैलिक वो डाटा थोड़ा सा टाइट हो जाता है, टेढ़ा तिरछा हो जाता है, और आपका क्या था बोल्ड, वो थोड़ा हैवी दिखने लग जाता है। तो कंट्रोल बी से बोल्ड था, कंट्रोल आई से इटैलिक, कंट्रोल यू से अंडरलाइन। तो यहाँ हमें याद रहेगा ये underline selected text. Control V से क्या, ये तो अक्सर यूज होता है, कंट्रोल सी से कॉपी, कॉपी किया और डाटा पेस्ट तो करना है ना, कंट्रोल वी, कंट्रोल वी से पेस्ट हो जाएगा। पहले सेलेक्ट करो, कंट्रोल ए, सारा सेलेक्ट हो गया, कंट्रोल सी दबा दो कॉपी हो गया, कहीं कर्सर ले जाए कंट्रोल वी कर दो वो पेस्ट हो जाएगा दूसरी लोकेशन के अंदर, ठीक है। तो इससे क्या होगा, paste copy text control V. उसके बाद आता है कंट्रोल डब्ल्यू। कंट्रोल डब्ल्यू से क्या होता है, देखिए क्लोज प्रोग्राम, कोई प्रोग्राम आपने विंडो खुली हुई है तो कंट्रोल आप डब्ल्यू दबा दीजिए तो वो क्लोज हो जाती है डायरेक्ट, ठीक है। तो कंट्रोल डब्ल्यू क्लोज प्रोग्राम। इसके बाद आता है आपका कंट्रोल एक्स। कंट्रोल एक्स क्या है, सिलेक्टेड डाटा को कट करने के लिए आप सिलेक्ट कर लो, कंट्रोल एक्स दबा दो, वहां से कट हो जाएगा। तो कंट्रोल एक्स से कट, ये तीन तो अक्सर यूज करते हैं, कंट्रोल सी से कॉपी, कंट्रोल वी से पेस्ट, कंट्रोल एक्स से कट, और कंट्रोल बी से बोल्ड, कंट्रोल आई से इटैलिक और कंट्रोल यू से अंडरलाइन।
तो ये याद ही हो जाते हैं, ठीक है। बाकी जब प्रैक्टिस में आते हैं, जब आप जॉब लग जाते हैं computer, तो आपको मिलेगा अच्छा एक लैपटॉप, उसमें काम करोगे तो इतनी स्पीड अप से हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद रखते हैं हम आपसे। चलो आगे हम बात कर रहे हैं कंट्रोल एक्स के बाद कंट्रोल वाई। कंट्रोल वाई क्या होता है? रीडू लास्ट एक्शन। एक होता है कंट्रोल जेड, ठीक है ना। मान लो आपने कुछ डाटा लिखा, लिखने के बाद आपने कट कर दिया, कट करते याद आया तो कट नहीं करना था, तो एंडू कर दो, कंट्रोल जेड कर दो तो एंडू हो जाता है। फिर सोचा नहीं सही था वो, तो उसी समय रीडू कर दो, क्या कर दो, redo, control Y, control Y से रीडू हो जाता है, कंट्रोल जेड से एंडू हो जाता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो कंट्रोल की के साथ, शॉर्टकट की के साथ अगर हम ए टू जेड यूज करें तो क्या-क्या होगा वो हमने आपसे डिस्कस किया। अब हम आगे बढ़ते हैं, फंक्शंस की जो कीबोर्ड पे थी, जो हमने आपको बताई थी, वो कैसे काम करती हैं। देखिए फंक्शंस की जो है कीबोर्ड की, आपको पता है एफ वन से लेके एफ ट्वेल्व तक फंक्शंस की होती हैं कीबोर्ड के ऊपर, जो स्पेशली अलग-अलग फंक्शंस पर ही डिफाइंड यूज, अ, उसके लिए यूज होती हैं, ठीक है। तो सबसे पहले एफ वन, जो एफ वन कीबोर्ड पे की है वो अगर हम दबा दें किसी सॉफ्टवेयर में काम करते समय तो वो हेल्प के लिए होती है। तो आपके लिए, अ, एक हेल्प विंडो खुल जाती है और उसमें उसकी पूरी डिटेल मिलती है भी इसमें क्या होता है, कैसे होता है, पूरी डिटेल अबाउट दिस सॉफ्टवेयर. तो this is use for help window. किस लिए? हेल्प विंडो को डायरेक्टली ओपन कर सकते हो एफ वन से। एफ टू क्या है? रीनेम और रीलोड। मान लीजिए आपने कोई भी फाइल या कुछ लिखा, उसको रीनेम करना है, नाम चेंज करना है उस फाइल का, तो आप डायरेक्ट एफ टू दबा दीजिए, आपसे सेव एज मतलब रीनेम मांग लेता है। या आप इंटरनेट यूज कर रहे हैं मान लीजिए, तो वहां पर आप एफ टू दबा दोगे तो रीलोड हो जाएगा पेज आपका, रीलोड होता है, ये रिफ्रेश हो जाएगा, ठीक है। तो रीनेम और रीलोडिंग हो सकती है एफ टू से। एफ वन से क्या होगा? हेल्प विंडो खुलेगी। एफ टू से क्या होगा? रीनेम या reload. F three searching in document. अब बात सर्चिंग की आ गई, कोई डाटा सर्च करना है जैसे फाइंड, ठीक है, तो सर्चिंग इन डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट में कोई चीज सर्च करनी हो तो आप किसका यूज करते हैं? एफ थ्री, जिससे फाइंड विंडो खुल जाती है। F four, alter plus F four का अल्टर के साथ यूज करना होगा, alter plus F four shut down और close window. Alter F four use करते हैं तो जो भी computer में चल रहा है वो सेट डाउन हो जाएगा, ठीक है, क्लोज हो जाएगी विंडो और वो बंद हो जाएगा। आगे F five refresh and reload slide show in PPT. Yes, दो ऑप्शन है इसके। एफ फाइव से आप दो काम कर सकते हैं, रिफ्रेश और रीलोड। पहले तो रिफ्रेशिंग, एफ फाइव दबा दो, कोई पेज खुला हुआ इंटरनेट पे वो रिफ्रेश हो जाएगा, दोबारा से एक्टिव हो जाएगा, थोड़े बग बुक्स हैं वो रिमूव हो जाएंगे। रीलोड भी हो जाएगा, रिफ्रेश भी हो जाएगा, दोनों ऑप्शन है। उसके बाद स्लाइड शो इन पीपीटी, अगर पावर पॉइंट में अगर आप डायरेक्ट यूज करते हैं किसका, एफ फाइव का, तो इससे क्या होगा, स्लाइड शो ऑप्शन हो जाएगा, एफ आई दबा दो वो शो होने स्टार्ट हो जाएगी आपकी स्लाइड। जो ये स्लाइड चल रही है वैसे एफ आई दबाया तो ये एक एक शो होना स्टार्ट हो गया। उसके बाद है एफ सिक्स। एफ सिक्स की का कैसे यूज करोगे आप, हाईलाइटेड एड्रेस बार। इससे क्या है कि मान लीजिए आप इंटरनेट चला रहे हो और आप कुछ काम करते वक्त आपको एड्रेस बार पे जाना है जहां आपको वेबसाइट वगैरह सर्च करनी है, तो सीधा आप क्या दबा दो, एफ सिक्स। एफ सिक्स दबाते ही वो जो आपका एड्रेस बार है वहां पर कर्सर चला जाएगा, आप कुछ नया खोल सकते हो, ठीक है। उसके बाद आता है आपका, अ, एफ सेवन। एफ सेवन की जो है चेक स्पेलिंग, मान लो एम एस word के अंदर स्पेलिंग जो है उसको चेकआउट करना है, स्पेलिंग की ग्रामर है या कोई मिस्टेक है उसको चेकआउट करने के लिए हम डायरेक्ट क्या दबा दें एफ सेवन, तो उससे स्पेलिंग वगैरह का चेकआउट का ऑप्शन आपके पास खुल जाएगा। उसके बाद है एफ एट बूट मेन्यू, ठीक है, ये बूट मेन्यू होता है मेन्यू की बूटिंग करने के लिए, मेन्यू को ओपन करने के लिए। उसके बाद एफ नाइन रिमूव सिलेक्टेड, कोई भी डाटा आपने सिलेक्ट किया है तो आप डायरेक्ट दबा दो एफ नाइन, तो सिलेक्टेड डाटा रिमूव हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद है एफ टेन। एफ टेन की का हम यूज करने वाले हैं शॉर्टकट की एक और शिफ्ट के साथ, शिफ्ट प्लस एफ टेन का अगर हम यूज करें फॉर लाइट राइट क्लिक, मान लीजिए आप माउस का यूज नहीं करना चाहते, आपको राइट क्लिक करना है, ठीक है, कर्सर है दिख रहा है पर हमारे पास माउस नहीं चल रहा है या कुछ भी हमें उसका यूज़ भी नहीं करना, तो आप डायरेक्ट राइट क्लिक करना चाहते हैं तो आप क्या दबाएंगे, शिफ्ट प्लस एफ टेन दबा दो, तो ये क्या होगा, आपका राइट क्लिक का ऑप्शन खोल देगा, ठीक है। Open menu bar in M S Word, M S Word में मेन्यू बार खोलने तो भी आप क्या दबा सकते हो, एफ टेन दबा सकते हो। उसके बाद आता है एफ इलेवन, फुल स्क्रीन और small screen. F L, F eleven दबाओगे किसी स्क्रीन छोटी दिख रही है बड़ी दिखेगी, एफ एल एन दोबारा दबाओगे वो छोटी भी हो जाएगी। बड़ा और छोटी स्क्रीन करने के लिए एफ इलेवन का यूज हम कर सकते हैं। एफ ट्वेल्व सेव एज, मान लीजिए किसी फाइल का एक से ज़्यादा नाम देने हैं तो हम क्या कर सकते हैं, एक से ज़्यादा नाम देने के लिए सेव एज करते हैं। तो सेव एज के लिए कौन सी की का यूज कर सकते हैं, डायरेक्ट एफ ट्वेल्व। तो एफ ट्वेल्व के थ्रू हम जो है सेव एज कर सकते हैं, हमारे किसी भी डॉक्यूमेंट को नाम दूसरा दे सकते हैं। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं एम एस एक्सेल की। एम एस एक्सेल की शॉर्टकट की shift cursor control in right cell, ठीक है, टैब, अगर आप टैब दबाते हो एम एस एक्सेल में, एम एस एक्सेल में क्या होती है आपको पता है, एम एस एक्सेल के अंदर रो एंड कॉलम का एक टेबल बना होता है। मान लीजिए जहां भी वो कर्सर चल रहा है, अगर वो कर्सर अगली साइड लेके आना है या पीछे लेके आना है या ऊपर कर्सर ले जाना है, नीचे एक सेल से राइट साइड सेल में जाना है या लेफ्ट साइड सेल में जाना है या नीचे सेल में जाना है, जो बॉक्स होते हैं उनको सेल बोलते हैं, या ऊपर सेल में जाना है, ठीक है। तो सेल शिफ्टिंग करनी है हमें, तो हम शॉर्टकट की का यूज कर सकते हैं। Shift cursor control in right cell, right side में जाना है, यहाँ थे हम अगले डब्बे में जाना है, तो आप क्या दबाओगे, टैब। टैब जो कीबोर्ड पे की उस पर दबाते ही वो कर्सर अगली सेल में आ जाएगा। Shift cursor control in left cell, left side में जाना है तो आप क्या दबाओगे, शिफ्ट प्लस टैब, शिफ्ट और टैब दबाओगे तो लेफ्ट साइड में वो कर्सर आ जाएगा, ठीक है।
उसके बाद है shift cursor control in down, cursor यहाँ है नीचे लेके आना है नीचे वाले बॉक्स में, तो आप क्या करेंगे एंटर दबा दो, एंटर से वो नीचे आ जाता है। Shift cursor control in up cell, ऊपर की सेल में जाना है तो आप शिफ्ट प्लस एंटर दबाओगे, शिफ्ट और एंटर दबाओगे तो ऊपर चला जाएगा ऊपर वाले बॉक्स के अंदर। उसके बाद है टू एडिट सेल, मान लीजिए किसी सेल में कुछ लिखना है, लिख के अगली सेल में चले गए, वापस उस सेल में कुछ करना है तो वहाँ आओ और एफ टू दबा दो, वो एडिटेबल हो जाएगी, उसमें लिख सकते हो, अदरवाइज वो एडिटेबल नहीं होती, सिलेक्ट हो जाता है डाटा। तो एडिटेबल करने के लिए क्या दबाते हैं हम एफ टू, फिर उसमें आप कुछ एडिटिंग कर सकते हैं। Make a chart using cell range, मान लीजिए हमने सेल की रेंज दे के कोई चार्ट बनाना है तो आप क्या दबाओगे एफ इलेवन, एफ इलेवन दबा के कोई सेल का सिलेक्ट कर लोगे रेंज, एफ इलेवन दबा दो, चार्ट के ऑप्शंस खुल जाएंगे, जो चार्ट बनाना है आप बना सकते हैं। तो ये एम एस एक्सेल के कुछ शॉर्टकट थे। तो thank you very much dear students, आपके लिए ये हमने शॉर्टकट की का एक वीडियो तैयार किया है ताकि आपके लिए कंपटीशन के test में नहीं बल्कि हर एग्जाम के लिए नहीं बल्कि आपके जनरल लाइफ में भी आप इनको यूज़ कर सकें। ठीक है, शॉर्टकट की अलग-अलग सॉफ्टवेयर में अलग-अलग तरीके से यूज़ होती है, ये बेसिक्स हमने डिस्कस किया है। ठीक है, तो आप इन लोग इसको थोड़ा ध्यान से करके भी देख लेंगे। Thank you very much. आप अपने चैनल TheComputerdiary को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है, ताकि हम आपके लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बनाते रहें। ठीक है, थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत।